तो चैप्टर नंबर 17 में जहां पे छोड़ा था वहीं से चालू कर रहे हैं। Good Tax System के बारे में बात करेंगे। ऑलमोस्ट इकोनॉमी फिनिश्ड ही है। Good Tax System को यहाँ पे देखेंगे, ओवरऑल Value Added Tax किस प्रकार से काम करता है इसको समझने की कोशिश करेंगे, और Goods & Services Tax में आपको समझाने की कोशिश करूंगा। सिंपल से कंसेप्ट्स हैं, वैसे तो इनके बारे में काफी करंट अफेयर्स में बात होती रहती है, जीएसटी के बारे में काफी बात होती रहती है। वैट के कंसेप्ट को मैंने बहुत बेसिक आउटलाइन के साथ आपको पहले समझाया है, यहाँ थोड़ा डिटेल में देख लेंगे, ठीक है। तो let's start with good taxation system. What is this good tax system? देखिए डिफरेंट टाइप के टैक्स सिस्टम्स मैंने आपको बता दिए। Good Tax System क्या होता है भाई? देखिए, एक ऐसा टैक्स सिस्टम जो कि ओवरऑल इकोनॉमी में रेजिलियंस लेके आए, ठीक है। यहां पे जो टैक्स कलेक्शन हो रहे हो वो लॉजिकल हो, आप कह सकते हो कि प्रोग्रेसिव और रिग्रेसिव टैक्सेशन में प्रोग्रेसिव टैक्सेशन को अगर आप प्रोपोर्शनल टैक्सेशन के साथ मिला दो तो एक अच्छा टैक्सेशन सिस्टम बनता है। अगर बात की जाए प्रॉपर तरीके से टैक्स सिस्टम अच्छा होता कब है, तो वो पांच प्रिंसिपल्स पे अच्छा होता है। एक तो वो फेयरनेस के प्रिंसिपल पे अच्छा होता है, दूसरा वो एफिशिएंसी के प्रिंसिपल पे अच्छा होता है, तीसरा एडमिनिस्ट्रेटिव सिंप्लिसिटी, चौथा फ्लेक्सिबिलिटी, पांचवा ट्रांसपेरेंसी। एक एक करके पॉइंट्स देख लेते हैं, वैसे कुछ है नहीं, बस बोल बच्चे नहीं है। एफिशिएंसी का क्या लॉजिक है, सॉरी फेयरनेस का क्या लॉजिक है, तो देखिए ओवरऑल टैक्सेस में दो प्रकार की इक्विटी होनी चाहिए। एक तो होनी चाहिए हॉरिजॉन्टल इक्विटी, दूसरी होनी चाहिए vertical equity. What do you mean by horizontal equity? Individuals in identical or similar situations pay identical or similar tax. तो एक लेवल ऑफ अर्निंग्स के ब्रैकेट में अगर कोई दो इंडिविजुअल्स आ रहे हैं, जितने भी इंडिविजुअल्स आ रहे हैं उनके ऊपर टैक्स लायबिलिटी बराबर हो, तो हॉरिजॉन्टल इक्विटी मतलब हॉरिजॉन्टल मतलब एक लेवल पे जितने भी इंडिविजुअल्स हैं उसके ऊपर एक ही टैक्स लगाया जाए और टैक्स सिंपल हो, एक ही तरीके का टैक्स लगाया जाए। तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं, किसी पर्टिकुलर लॉट के ऊपर कम टैक्स लग रहा है, किसी पर्टिकुलर लॉट के ऊपर ज्यादा टैक्स लग रहा है। हॉरिजॉन्टल इक्विटी इसी को बोलते हैं, एक लेवल पे जितने भी लोग हैं वो बराबर हैं। दूसरा होता है वर्टिकल इक्विटी। वर्टिकल इक्विटी में होता है कि भाई जो लोग ऊपर हैं ज्यादा कमा रहे हैं उनके ऊपर थोड़ा ज्यादा टैक्स हो, जो लोग थोड़ा नीचे हैं उनके ऊपर कंपेरेटिवली कम टैक्स हो। तो वर्टिकल इक्विटी क्या बोलती है कि जो लोग हायरार्की में ऊपर हैं, ज्यादा पैसा कमा रहे हैं, उनके ऊपर ज्यादा टैक्स। और हॉरिजॉन्टल इक्विटी क्या है कि भाई एक ही लेवल पे जो लोग हैं उनके ऊपर बराबर बराबर टैक्स लगाओ। इसको आप बोलते हो फेयरनेस। और फेयरनेस का लॉजिक है भी भाई जो ज्यादा अमीर है उसके ऊपर ज्यादा टैक्स लगाओ, तो प्रोग्रेसिव टैक्सेशन वाला हिसाब हो गया। और हॉरिजॉन्टल इक्विटी क्या होगी, एक लेवल के लोगों पे एक ही टैक्स लगाना चाहिए। फिर नेक्स्ट होता है efficiency. It is the potential to affect or interfere the efficiency of economy. A good tax system raises revenue with the least cost on taxpayers and least interference in allocation of resources. भैया टैक्स कलेक्ट करने हैं, लेकिन टैक्स को कलेक्ट करने में पैसा ज्यादा खत्म नहीं करना है। टैक्स कोई अगर आप कलेक्ट कर रहे हो तो टैक्स के पेयर्स के ऊपर कॉस्ट कम लगनी चाहिए। ओवरऑल आप देखो, जब आप किसी भी इंडिविजुअल के ऊपर टैक्स लगाते हो, आप कितना टैक्स लगा रहे हो, इस बात से बहुत चीजें फर्क पड़ती हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी ये जो स्वीडन जैसे देश है, स्वीडन हो गया, नॉर्वे हो गया, स्विट्जरलैंड हो गया, यहाँ पे इनकम टैक्स 50% से ज्यादा है। कभी लगता है कि आपको कि गूगल, माइक्रोसॉफ्ट जैसी कंपनीज इन जगहों पे अपने हेडक्वार्टर बनाएंगी, लेकिन सिंगापुर में बना लेंगी क्योंकि सिंगापुर में टैक्स कम है। तो आपको टैक्स इत-, ऐसे लगाना है, इतने एफिशिएंट तरीके से लगाना है कि फर्स्ट ऑफ ऑल टैक्स भरने में ओवरऑल लोगों का ज्यादा खर्चा ना है, टैक्स को फाइल करने में ज्यादा खर्चा ना है। उससे भी एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट ज्यादा ये है कि ओवरऑल टैक्स से जो पैसा आ रहा है उससे सरकार के खर्चे भी ना कम हो। दूसरा, टैक्स इतना ओवरबर्डन भी ना लगे लोगों के ऊपर कि लोग दूसरे तरीके से टैक्स बचाने लगे। Got it? और यहां पे एफिशिएंसी में कुछ इस प्रकार के फैसेट्स को भी जोड़ सकते हो कि जो चीजें सोसाइटी में गलत बात फैलानी, जैसे फॉर एग्जांपल स्मोकिंग, स्मोकिंग करना, शराब पीना, ये सब कहीं ना कहीं ओवरऑल हमारी सोसाइटी को बर्बाद कर रहा है। तो ऐसी चीजों के ऊपर आप एक्स्ट्रा टैक्स लगा सकते हो, जिसको आप double dividend of a tax बोलते हो। तो ये होता है भाई। ओके, तो एक अच्छा टैक्स सिस्टम होगा जिसकी एफिशिएंसी अच्छी होगी, तो वहां पे इंडिविजुअल्स और ग्रुप्स प्रॉपर तरीके से सेव करेंगे, स्पेंड करेंगे, इन्वेस्ट करेंगे। ओवरऑल उनके ऊपर ज्यादा बर्डन नहीं होगा, उनको लगेगा कि हाँ भाई हमारे ऊपर जो टैक्स लगाया जा रहा है वो लॉजिकल है, पूरी दुनिया में वन ऑफ द बेस्ट है, तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं देने में। जब लोग भड़बड़ाने लगे कि भैया बहुत ज्यादा टैक्स मांगा जा रहा है और ओवरऑल टैक्स में इर्रेटिक चेंजेस के चलते कलेक्शन कम या ज्यादा होने लगे बहुत ज्यादा अमाउंट से, तो उसको आप बोल सकते हो कि सिस्टम एफिशिएंट नहीं। नेक्स्ट बात करते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव सिंप्लिसिटी। भैया तीसरी चीज है टैक्स को फाइल करना। देखिए टैक्स को कैलकुलेट करना, उसको फाइल करना, टैक्स को कलेक्ट करना, ये should be as simple as possible. तो आपका कितना टैक्स हुआ इसको कंप्यूट करना, फाइल करना, अलग-अलग जो सेक्शन है जिसमें आपको रिबेट मिलती है उसके बारे में आसानी से जानकारी होना, ये सब चीजें पता होनी चाहिए। इसको बोला था एडमिनिस्ट्रेटिव सिंप्लिसिटी। ओके, सिंप्लिसिटी से टैक्स इवेजन चेक होता है। बहुत ज्यादा जो कॉम्प्लेक्स सिस्टम्स होते हैं ना, मान लो आपने 50 तरीके के एक्ट बना दिए, वो 50 तरीके के एक्ट में 50 तरीके के सेक्शंस हैं, अब अलग-अलग सेक्शन में कहीं ये टैक्स लग रहा है, कहीं वो टैक्स लग रहा है। भाई टैक्स पेयर को पता होना चाहिए, सिंपल तरीका होना चाहिए टैक्स फाइल करने का। अगर बहुत कॉम्प्लेक्स तरीका है तो लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, फिर वहां पे ओवरऑल वो टैक्स इवेजन करेंगे, अलग-अलग प्रकार से टैक्सेशन के ब्रैकेट्स को इवेड करने की कोशिश करेंगे। फिर flexibility, a good tax system has a scope of desirable modification. जब भी कोई टैक्स सिस्टम इंप्लीमेंट किया जाता है उसमें डेफिनेटली कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। तो प्रॉब्लम्स आने के साथ साथ उस टैक्स सिस्टम को सुधारने का भी हिसाब हमारे पास होना चाहिए, उसके अंदर प्रॉपर मॉडिफिकेशन का स्कोप होना चाहिए, इसी को आप फ्लेक्सिबिलिटी बोलते हो। और अगली चीज है transparency. Okay, how much tax payers are actually paying and what are they getting against it in the form of public services, transparency factor. तो एक टैक्स पेयर अगर टैक्स पे कर रहा है तो वो किसी प्रकार की सर्विस भी सरकार से उम्मीद करेगा कि सरकार से उसको किसी प्रकार की सर्विस मिले। तो इसीलिए यहां पे बोला जा रहा है कि भाई ट्रांसपेरेंसी, ओवरऑल जो टैक्स पेयर टैक्स पे कर रहे हैं उनको पता होना चाहिए कि वो जो पैसा दे रहे हैं सरकार को वो कहां खर्च हो रहा है, कितना खर्च हो रहा है, किस तरीके से खर्च हो रहा है, उसमें प्रॉपर एक साउंडनेस होनी चाहिए, एक लॉजिकल वो होना चाहिए। लोगों को ये लगना नहीं चाहिए कि हाँ भाई हम सरकार को इतना इतना टैक्स दे रहे हो, हमारा पैसा बर्बाद हो रहा है, इस प्रकार की फीलिंग नहीं आनी चाहिए। ठीक है, फिर बात करते हैं मेथड्स ऑफ एक्सपेंडिचर की, ठीक है। अब ये जैसे कि फॉर एग्जांपल टैक्स कलेक्ट करने का तरीका और उसी के साथ साथ टैक्स को खर्चा करने का तरीका। फॉर एग्जाम्पल यहां पे क्या है कि भाई मान लो प्रोग्रेसिव टैक्सेशन में क्या है कि जैसे जैसे लोगों की इनकम हुई उसके ऊपर आपने टैक्स ज्यादा लगा दिए, ठीक है। यहाँ पे एक्सपेंडिचर भी प्रोग्रेसिव, रिग्रेसिव, प्रोपोर्शनल होगा। तो आप कह सकते हो कि जब आदमी ज्यादा गरीब है उसको ज्यादा मदद की जरूरत है, तो जितना भी सरकार के पास पैसा आया ज्यादातर पैसा आप एक नीडी पर्सन के ऊपर ज्यादा खत्म करो, तो उसको आप बोलोगे प्रोग्रेसिव एक्सपेंडिचर। मतलब जरूरत के हिसाब से एक्सपेंडिचर, जिसको ज्यादा जरूरत है उसके ऊपर ज्यादा खर्च किया, जिसको कम जरूरत है उसके ऊपर कम खर्च किया। तो सरकार अगर टैक्स को कलेक्ट करते हुए प्रोग्रेसिव, रिग्रेसिव और प्रोपोर्शनल के कंसेप्ट रखती है तो वो खर्चा करते हुए भी प्रोग्रेसिव, रिग्रेसिव के प्रोपोर्शनल के कंसेप्ट रखेगी। तो ओवरऑल एक सोसाइटी में अगर कहीं पे एक इंडिविजुअल का ऐसा तबका है जो बहुत गरीब, उसके पास पैसा नहीं है, तो उसके ऊपर ज्यादा खर्च करना पड़ेगा, बहुत सिंपल सी बात है। तो उसको आप कह सकते हो प्रोग्रेसिव गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। तो एक्सपेंडिचर के भी यहाँ पे टाइप्स बता रखे हैं, हालांकि इतना इंपॉर्टेंट है नहीं। अगली इंपॉर्टेंट चीज पे चलते हैं, वो है Value Added Tax. ये Value Added Tax और Goods and Services Tax अगर हम यहाँ पे खत्म कर लें और मैं आपको ढंग से समझा दूं, चीजें काफी अच्छी हो जाएंगी, बड़ा आसान सा है, ध्यान से सुनिए। The Value Added Tax is a method of tax collection as well as the name of a state level tax in India. The tax collected at every stage of value addition, that is either by production or distribution, is known as Value Added Tax. The name itself suggests that tax is collected on the value addition production. अभी समझाता हूं सब, पढ़ लेने दो। Production of goods or services is nothing but stages of value addition where production of goods is done by the industrialist or manufacturer. But these goods require value addition by different service providers, producers, agents, the wholesalers, retailers before they reach the consumers. From production to the level of sale, there are many points where value is added in all the goods. VAT method of tax collection is different from the non-VAT method in the sense that it is imposed and collected at different points of value addition, that is multiple point tax collection. That is why there is no chance of imposing tax on tax, which takes place in the non-VAT method, single point tax collection. अब मैं दो एग्जाम्पल से चीजें आपको समझाता हूं, एग्जाम्पल से चीज आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आ जाएगी। जैसे एक फैक्ट्री की बात की जाए, मान लो ऑटोमोबाइल फैक्ट्री है, कार बनाती है। अभी कार बनाती है तो इस ऑटोमोबाइल फैक्ट्री में क्या होगा कि मान लो कार में बहुत सारी चीजें लगनी है, टायर लगना है, ठीक है, आगे का ग्लास लगना है, ओवरऑल स्टील की भी जरूरत पड़ेगी। तो मान लो इस फैक्ट्री वाले ने किसी टायर मैन्युफैक्चरर से टायर खरीदा, मान लो डनलप से टायर खरीदा, स्विफ्ट वाली गाड़ी बना रहा है ये आपका मारुति वाला, तो इस टायर के ऊपर सबसे पहले उसने टैक्स दिया। मैं वैट के जमाने के पहले की बात कर रहा हूं, वैट से पहले जो टैक्स लगता था। फिर इसने जो ग्लास था, ग्लास के ऊपर टैक्स दिया। होता है ना कार में आगे की तरफ ग्लास लगता है, ठीक है। अब उस समय पे बनती थी, स्विफ्ट नहीं बनती थी, इस पे मत जाओ, कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करो, ठीक है भाई। उसके साथ साथ स्टेनलेस स्टील, स्टील लगता है भाई गाड़ी के बनने में, अंदर के गद्दे हैं जो सीटें हैं वो कहीं और से बन के आती होंगी। ये चार पांच चीजें हैं।
अब जब ये चार पांच चीजें खरीदी बेची गई, ओके, जिसने बनाई, जिसने डनलप ने टायर बनाया और मारुति वाले को बेचा, तो इसके ऊपर वैट से पहले जो टैक्स लगता था वो दिया होगा। फाइनली जब कार बन के तैयार हुई तो इस कार के ऊपर भी टैक्स लगा। लेकिन जब इस कार के ऊपर टैक्स लगा, समझिए, जब इस कार के ऊपर टैक्स लगा तो फिर से टायर, स्टील और ये जो आपके गद्दे थे गाड़ी के, स्टील था और आपका कह लीजिए कि आगे का ग्लास था, सबके ऊपर फिर से टैक्स लग गया। तो ये तो टैक्स ऑन टैक्स हो गया ना। समझिए बात को, कार में लगने वाले टायर, जब उन टायरों की खरीद फरोख्त हुई उसके ऊपर टैक्स लगा, फिर पूरी कार के ऊपर टैक्स लगा, तो टायर के ऊपर तो टैक्स ऑन टैक्स हो गया ना। सिमिलरली उस कार में आगे की तरफ कांच लगा हुआ था, कांच को पहले खरीदा तो उसके ऊपर टैक्स लगा, फिर पूरी कार के ऊपर टैक्स लगा, उस कार में कांच का दाम इंक्लूडेड है तो टैक्स ऑन टैक्स लगा। जो गाड़ी के अंदर सीटें हैं जब उनको खरीदा गया तो उसके ऊपर टैक्स लगा था, फिर पूरी कार के ऊपर टैक्स लगा तो टैक्स ऑन टैक्स लगा। तो ये टैक्स ऑन टैक्स को हटाने के लिए लाया गया वैट। वैट ने क्या बोला कि भाई हम टैक्स लगाएंगे इंक्रीज्ड वैल्यू को लेके। तो टायर के ऊपर अगर टैक्स लग चुका है, ओवरऑल सीटों के ऊपर टैक्स लग चुका है, स्टील के ऊपर टैक्स लग चुका है, अंदर के गद्दे वगैरह के ऊपर टैक्स लग चुका है, आगे के ग्लास के ऊपर टैक्स लग चुका है। तो जिस चीज के ऊपर टैक्स लग चुका है अब उस चीज का दाम इस कार में नहीं देखेंगे। तो मान लो टायर था आपका हजार रुपए का, आपका ये जो आगे का शीशा था ये था दो हजार रुपए का, जो स्टील था वो था चार हजार रुपए का, ठीक है, अंदर के गद्दे थे वगैरह ढाई हजार रुपए के, तो ढाई हजार, चार, साढ़े छह हजार, दो, आठ हजार, एक, नौ हजार, ये नौ हजार के आइटम के ऊपर ओवरऑल टैक्स लग चुका है। अब फाइनल कार अगर एक लाख रुपए की बिक रही है तो इस एक लाख में से भैया सबसे पहले तो ये नौ हजार हटा दो टैक्स कैलकुलेट करने के लिए, क्योंकि ये नौ हजार के ऊपर तो सरकार पहले ही टैक्स ले चुकी है। मतलब कि केवल वैल्यू एडेड के ऊपर टैक्स लगाया जाएगा। अगर मान लीजिए आपने कोई प्रोडक्ट बनाया, इस प्रोडक्ट की वैल्यू है सौ रुपए, इसके ऊपर आपने टैक्स लगा लिया, ये वैट की बात बता रहा हूं मैं। उसके बाद इस प्रोडक्ट में किसी ने कुछ वैल्यू एडिशन किया, इसमें कुछ चीजें जोड़ दी, ठीक है, इसमें कुछ चीजें जोड़ दी तो ये चीज की वैल्यू हो गई डेढ़ सौ। तो अब सौ के ऊपर तो पहले टैक्स लग चुका था, अब एक्स्ट्रा पचास के ऊपर टैक्स लगेगा। फिर इस एक सौ पचास वाले में कुछ और एक्स्ट्रा एडिशन हुए, चीज डेढ़ पचहत्तर की हो गई, तो अब एक्स्ट्रा पच्चीस के ऊपर टैक्स लगेगा। कुछ इस तरीके समझिए, मान लो फाइबर है, मार्केट में फाइबर आया, फाइबर की खरीद फरोख्त पर टैक्स दिया गया, फाइबर से फिर कपड़ा बनाया गया, कपड़े से खरीद फरोख्त पर टैक्स दिया गया, कपड़े के बाद उसमें दर्जी ने आके कुछ सीलिंग, सिलाई वगैरह करी, जीन्स का कपड़ा बनाया, जीन्स के कपड़े में फिर किसी ने बटन स्टिच की, फाइनली उसको प्रेस वगैरह करके मार्केट में पहुंचाया। तो एक जीन्स के बनने में बहुत सारे लेवल्स हैं और इन बहुत सारे लेवल्स में हर लेवल पे टैक्स लगेगा, कितना, जितना एक्स्ट्रा उसमें वैल्यू एडिशन हुआ है। तो फाइबर मान लो सौ रुपए का था, फाइबर, रॉ फाइबर को कपड़े में बदला तो डेढ़ सौ का हो गया, तो सौ के ऊपर तो पहले टैक्स लगा होता, अब एक्स्ट्रा पचास के ऊपर टैक्स लगेगा। रॉ फाइबर का कपड़ा जब जीन्स लायक कपड़े में बना एक सौ अस्सी रुपए का हो गया, तो अब एक्स्ट्रा तीस रुपए के ऊपर टैक्स लगेगा। इस एक सौ अस्सी वाले में बटन वगैरह जोड़ के बाकी सब चीजें जोड़ के दो सौ दस की हो गई। दो सौ दस वाली जब फाइनली बिकी ढाई सौ की हो गई, तो दो एक सौ अस्सी वाली दो सौ दस की हुई तो तीस के ऊपर एक्स्ट्रा टैक्स लगा। दो सौ दस वाली जब ढाई सौ की हुई तो चालीस के ऊपर एक्स्ट्रा टैक्स लगा। मतलब हर स्टेप के बाद उस पर्टिकुलर चीज की वैल्यू कितनी बढ़ रही है, उस बढ़ी हुई वैल्यू के ऊपर आप टैक्स लगा रहे हो, that is value added tax. तो इससे होगा क्या कि हर पॉइंट पे, हर उस पॉइंट पे जहां पे वैल्यू एडिशन हो रहा है वहां पे आपका एक्स्ट्रा वैल्यू एडेड पे टैक्स लग रहा है, और चूंकि एक्स्ट्रा वैल्यू एडेड पे टैक्स लग रहा है तो टैक्स ऑन टैक्स इफेक्ट हट जाएगा, कैस्केडिंग इफेक्ट जो होता है ना वो हट जाएगा। देखिए, that is why VAT does not have a cascading effects on the price of goods and thus it does not increase inflation. तो अगर टायर के ऊपर पहले टैक्स लग चुका है तो फाइनल जो कार की कॉस्ट है उसके ऊपर जब टैक्स लगाया जाएगा तो उसमें टायर की कॉस्ट को नहीं गिना जाएगा, क्योंकि टायर के ऊपर तो ऑलरेडी टैक्स लग चुका है। और इस प्रकार की चीजें इंडिया में करनी बहुत जरूरी थी, इस प्रकार के टैक्स लाना इंडिया में बहुत जरूरी था, क्योंकि आप टैक्स ऑन टैक्स लगाओगे तो फाइनल प्रोडक्ट बहुत महंगा हो जाएगा, चीजें महंगी हो जाएंगी, इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा, और हमारी इकोनॉमी में एक लिमिट से ज्यादा इन्फ्लेशन हम सपोर्ट नहीं कर सकते। रीजन, हमारे देश के लोगों की परचेजिंग पावर कैपेसिटी कम है, मार्केट लेवल परचेजिंग कैपेसिटी कम है। तो प्रो पुअर टैक्स सिस्टम चाहिए और value added tax is pro poor, ठीक है। अच्छा, एंटी रिच भी नहीं है ये, क्योंकि ये रिच को अफेक्ट नहीं करता है बट पुअर की मदद करता है। पुअर की मदद कैसे करता है? तो हर एक्स्ट्रा लेवल पे जो एक्स्ट्रा दाम बढ़ रहे हैं केवल उसके ऊपर टैक्स, जो वैल्यू एडिशन हो रहा है केवल उसके ऊपर टैक्स, इसलिए Value Added Tax. हर लेवल पे जो वैल्यू एडिशन है एक्स्ट्रा, जितना उसका एक्स्ट्रा दाम बढ़ रहा है केवल उतने एक्स्ट्रा के ऊपर टैक्स लगाएंगे। और दुनिया भर के एक सौ साठ नेशंस ने वैट सिस्टम ऑफ टैक्सेशन को यहाँ पे इंप्लीमेंट किया है और इंडिया में भी इसकी बहुत जरूरत थी। ओके, तो this was an improvement over single point tax collection. क्योंकि जब सिंगल पॉइंट टैक्स कलेक्शन होता था तो टायर वाला जब बल्क में टायर बेचता था तो टायर के ऊपर तो टैक्स देता ही था, और जब बल्क में कार बिकती थी उसके ऊपर भी टैक्स दिया जाता था, तो डबल टैक्सेस लगते रहते थे, ये सही नहीं था। तो वैट ने क्या किया कि परचेजिंग कैपेसिटी को इंप्रूव किया, पुअर पीपल और जो मिडिल क्लास पीपल थे उनके लिए हालात थोड़े से ठीक किए। एक तो ये बात हो गई। Next, India is having a federal political system where side by side the central government states have also been given power to impose taxes and collect them. तो इंडिया में फेडरल सिस्टम है भाई, केंद्र सरकार के पास भी पावर है टैक्स कलेक्ट करने की, राज्य की सरकार भी पावर है टैक्स कलेक्ट करने की। लेकिन अब यहाँ पे प्रॉब्लम थी, वैट से पहले स्टेट लेवल के टैक्सेस में यूनिफॉर्मिटी नहीं थी। स्टेट लेवल पे बहुत सारे अलग-अलग टैक्स हुआ करते थे, एक्साइज टैक्स अलग, सेल्स टैक्स अलग, एंटरटेनमेंट टैक्स अलग, हर चीज के ऊपर अलग-अलग टैक्स लग रहा था। तो एक स्टेट में sales tax, entertainment tax, excise tax सब में डाइवर्सिटी देखने को मिलती थी, दूसरे में अलग होता था। तो यूनिफॉर्मिटी नहीं थी स्टेट लेवल टैक्सेस में। कोई बाहर का इन्वेस्टर आके इंडिया में इन्वेस्ट करने की कोशिश करे तो वो तो इसी बात पे कंफ्यूज हो जाएगा कि भाई यहाँ तो यार बड़े तरीके के टैक्स घूम रहे हैं, क्या करें। तो ये यूनिफॉर्मिटी लाना बहुत ज्यादा जरूरी था।
इंडिया में एक सिंगल मार्केट लाना बहुत ज्यादा जरूरी था, और सिंगल मार्केट के लिए सबसे पहला पॉइंट क्या होना चाहिए कि स्टेट के लेवल के टैक्सेस यूनिफॉर्म होना चाहिए। एक वैट अमाउंट डिक्लेयर करो और वो पूरे देश में लगेगा, तो इससे क्या होगा कि चीजें थोड़ी क्लियर होंगी, कंफ्यूजन और एम्बिगस चीजें नहीं होंगी। तो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स में ओवरऑल आप कह सकते हो कि स्टेट लेवल टैक्सेस में यूनिफॉर्मिटी लाने के लिए वैट लाया गया। फिर आगे क्या बताया जा रहा है कि इंडिया में सिंगल मार्केट लाना था। जब तक सिंगल स्टेट लेवल टैक्सेस नहीं होंगे, यूनिफॉर्म वैट नहीं होगा, तब तक ओवरऑल सिंगल मार्केट नहीं आ सकता। तो यूनिफॉर्म वैट आने से single Indian market, single Indian market का मतलब यह है कि ओवरऑल जब भी आप मार्केट में कोई चीज खरीद रहे हो, टैक्सेशन का रेट कांस्टेंट है। तो जब टैक्सेशन का रेट कांस्टेंट है आपको टेंशन नहीं होगी, आपको पता होगी कि हाँ भाई यहाँ पे इतना ही टैक्स लगने वाला है, ऐसा नहीं है कि किसी स्टेट में जा रहे हो तो कुछ और है, किसी और में कुछ और है। प्लस एक और अच्छी चीज थी इसमें, क्या था कि इंडिया की जो फेडरल डिजाइन है उस फेडरल डिजाइन में केंद्र की सरकार बहुत ताकतवर है और राज्य की सरकार को यहाँ पे कमजोर समझा जाता है। तो ओवरऑल वैट के लगने से राज्य की सरकार की जो कंपैरेटिवली कंपेरेबल स्ट्रेंथ है वो बढ़ेगी, ऐसा बोला जाएगा। आप बोलोगे ये कैसे हुआ? तो देखिए, जब वैट के बेसिस पे टैक्स कलेक्ट किया जाएगा तो ओवरऑल टैक्स इवेजन कम होगा, टोटल टैक्स कलेक्शन बढ़ेगा। क्योंकि दुनिया में जहां जहां पे भी वैट को इंप्लीमेंट किया जा रहा था वहां पे टोटल टैक्स कलेक्शंस बढ़ रहे थे। तो ये बहुत डिजायरेबल समझा गया कि स्टेट लेवल पे भी वैट को अप्लीकेबल किया जाए, तो इससे क्या होगा कि स्टेट के पास ज्यादा इनकम पहुंचेगी, और जब स्टेट के पास ज्यादा इनकम पहुंचेगी तो ओवरऑल उनकी इकोनॉमिक हालत अच्छी होगी। तो जो पैसों के लिए पहले उनको केंद्र सरकार के सामने घिघियाना पड़ता था वो घिघियाना नहीं पड़ेगा। बहुत प्रो बिजनेस भी हो जाएंगी चीजें, ये भी समझा गया। प्लस इंडिया में टैक्स इवेजन बहुत ज्यादा था, लोग टैक्स बचाते थे तो टैक्स अथॉरिटीज को <clears throat> थोड़ा पैसा खिला दिया और टैक्स नहीं दिया। वैट से टैक्स इवेजन मुश्किल होने वाला था, क्योंकि वैट का मतलब यह है कि हर लेवल पे आप वैल्यू एडिशन को देख रहे हो। अभी हर लेवल पे वैल्यू एडिशन को कौन से बेसिस पे देखोगे, तो किसी इनवॉइस या रिसिप्ट के बेसिस पे देखोगे। किसी एक पर्टिकुलर स्टेप पे 100 से 150 रुपए हुआ, ये कैसे चेक करोगे? जब तक आप 150 की इनवॉइस नहीं देखोगे तब तक आप नहीं चेक कर सकते हो। तो वैट में इनवॉइस जनरेशन मैंडेटरी हो गया। ओवरऑल टैक्स रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए इनवॉइस जनरेशन मैंडेटरी होगा। जब आपने इनवॉइस जनरेशन को मैंडेटरी कर दिया तब ऑब्वियस सी बात है ओवरऑल टैक्स इवेजन यहां पे मुश्किल हो जाएगा। ये चीज यहां बताई गई। ओके, और आखिरी चीज, if some of the state level taxes are converted into state VAT the complexity of taxes will be minimized. ये बोला गया कि भैया स्टेट लेवल में बड़े प्रकार के टैक्स हैं, एक्साइज हो गया आपका, एंटरटेनमेंट टैक्स हो गया, सेल्स टैक्स हो गया, तो इसमें से बहुत सारे टैक्स अगर आप मिला के एक वैट कर देते हो तो कॉम्प्लेक्सिटी एलिमिनेट हो जाएगी। तो पहले जो 50 अलग तरीके के आपको टैक्स दिख रहे थे, ये 50 अलग तरीके के टैक्स नहीं दिखेंगे। तो इसलिए भी यहाँ पे जो वैट था उसको बहुत डिजायरेबल समझा गया। तो इसीलिए इंडिया ने टैक्स रिफॉर्म शुरू किए और यहाँ पे दो कमेटी बनी, एक कमेटी बनी चेलिया कमेटी, एक बनी आपकी केलकर कमेटी। ओके, और सबसे पहले क्या किया कि सेंटर ने 1996 में जो अपनी एक्साइज ड्यूटी थी ना, वो वैट की तरह कलेक्ट करनी शुरू कर दी। अब आप बोलोगे सर सेंटर की कौन सी एक्साइज ड्यूटी? ये देखिए, ये एक्साइज ड्यूटी अब ओवरऑल जीएसटी में कन्वर्ट हो चुकी है। जो भी प्रोडक्शन होता था ना इकोनॉमी में, उसके ऊपर केंद्र की सरकार एक एक्साइज ड्यूटी कलेक्ट करता था। तो उस एक्साइज ड्यूटी में भी tax on tax cascading effect को खत्म किया गया, उसको वैट मेथड पे कलेक्ट किया गया। इसीलिए सेंट्रल एक्साइज प्लस वैट को बोल दिया गया CENVAT. तो पहले इसको एक्साइज ड्यूटी बोला जाता था, सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी, जो कि अब जीएसटी बन चुका है। इस सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी में जब वैट जोड़ दिया गया तो बन गया CENVAT. 1996 से केंद्र की सरकार ने अपनी सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी को वैट के फॉर्मेट पे कलेक्ट करना शुरू कर दिया, तो उसको बोला गया CENVAT. अब ये तो केंद्र सरकार के टैक्स में हुआ, राज्य की सरकारों के टैक्स में क्या हुआ? तो ओवरऑल राज्य की सरकारों पर प्रेशर पड़ रहा था केंद्र की सरकार की तरफ से कि भैया आप ना अपने टैक्सेस को मिला के एक सिंगल टैक्स में बदलो, अपने आप को स्टेट वैट में बदलो। तो ओवरऑल यहां पे आप देखोगे कि राज्य की सरकारों को प्रेशराइज किया गया कि तुम्हारे यहाँ पे जो भी स्टेट टैक्सेस लगाए जा रहे हैं, सॉरी सेल्स टैक्सेस लगाए जा रहे हैं, इन सेल्स टैक्स को एक टैक्स में बदल दो, वो है स्टेट वैट। बहुत लंबे समय तक ये चीज हो नहीं पाई। उसका रीजन क्या था? उसका रीजन ये था पॉलिटिकल विल की कमी थी। ये जो राज्य की अलग अलग सरकारें थी, इनको ऐसा लग रहा था कि केंद्र की सरकार इंटरफेयर कर रही थी। कहीं ना कहीं इनको ये लग रहा था कि अगर हम वैट ले आते हैं हमारी टैक्स अर्निंग बंद हो जाएंगी और पैसे की अर्निंग बंद हो जाएंगी तो सबकी जलेगी। तो उन्होंने बोला नहीं नहीं भाई हमको नहीं चाहिए वैट, हम तो पुराने तरीके से खुश हैं। पुराने तरीके में इन पॉलिटिशियंस की बादशाहत थी, ये जो मन आता था वो करते थे। ओके, लेकिन फाइनली धीरे धीरे चीजों को समझ में आया कि नहीं भाई हमें कहीं ना कहीं तो वैट लागू करना ही पड़ेगा, क्योंकि जो इनका ओरिजिनल मेथड था टैक्स कलेक्शन का उसमें भी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम था। तो इमीडिएटली 1996 के बाद तो ये चीज इंप्लीमेंट नहीं हो गई, टाइम लैब लगा, लेकिन धीरे धीरे करके इस रिफॉर्म को अडॉप्ट करना शुरू किया सारे स्टेट्स ने। 2008-9 के लगभग पे आप बोलोगे कि केंद्र की सरकार ने राज्य की सरकारों को बोला कि ठीक है तुम अपने सेल्स टैक्स को मिला के कम से कम वैट बनाओ तो तुम्हारा जितना भी टैक्स का शॉर्टफॉल होगा वो हम तुमको दे देंगे। तो जब केंद्र की, जैसे अभी के नहीं है जीएसटी कंपनसेशन सेस फंड बना है, तो भैया अगर जीएसटी के आने की वजह से बाकी टैक्सेस में कमी हो जाती है राज्य की सरकार के सामने तो ओवरऑल केंद्र की सरकार कंपनसेट करेगी। उसी प्रकार से वैट के रिजीम में जाने के लिए यहाँ पे केंद्र की सरकार ने राज्य की सरकारों को एश्योरेंस दिया कि एक बार तुम वैट में जाओ, अगर तुम्हारे पुराने सेल्स टैक्स से जितना पैसा आ रहा था वो वैट में नहीं आता है तो जितना भी एक्स्ट्रा पैसा बच रहा था वो हम तुमको दे देंगे, कंपनसेशन तुमको मिल जाएगा। लेकिन आप देखोगे कि जैसे ही स्टेट्स ने वैट लागू किया 2008-9 के लगभग उन्होंने लागू किया और 2011-12 से ही वैट के कलेक्शंस तगड़े होने लगे। तो पहले जितना सेल्स टैक्स से ये स्टेट कलेक्ट कर रहे थे, वैट में वो ज्यादा कलेक्ट करने लगे। एक बात याद रखिएगा, जो स्टेट की एक्साइज, एक्साइज ड्यूटी होती है, समझिए एक्साइज ड्यूटी दो प्रकार की होती है, एक केंद्र की सरकार लगाती थी, एक राज्य की सरकार लगाती थी। राज्य की सरकार आज भी एक्साइज ड्यूटी लगाती है इंटॉक्सिकेंट्स, दारू के ऊपर। तो ये जो एक्साइज ड्यूटी थी इसको वैट में मर्ज नहीं किया गया था।
लेकिन जितने भी और प्रकार के सेल्स टैक्स लगते थे राज्य की सरकार में, उनको वैट में कन्वर्ट कर दिया गया। और दो तीन साल में दिखने लगा कि पहले के सेल्स टैक्स से पैसा कम आता था, अब वैट से पैसा ज्यादा आ रहा है। और अब वैट को भी मर्ज कर दिया गया किसमें, जीएसटी में। जीएसटी को यहां पे इंप्लीमेंट कर दिया गया। हाँ, पेट्रोलियम और अल्कोहल के ऊपर आज भी राज्य की सरकारें आपका वैट लगा सकती हैं, एक्साइज ड्यूटी लगा सकती हैं अल्कोहल के ऊपर। जीएसटी के एम्बिट में पेट्रोलियम और अल्कोहल वाले टैक्सेस नहीं गए हैं। Goods and Services Tax को इंप्लीमेंट किया है 2017-18 में। 17 एग्जिस्टिंग सेंट्रल और State टैक्सेस को मिला के यहाँ पे जीएसटी बना दिया गया। अच्छा, वैट में ऐसी क्या कमी थी कि जीएसटी लाना पड़ा? हमने तो अभी देखा कि वैट से पहले का जो टैक्स था उसकी प्रॉब्लम्स को हटाने के लिए वैट ले आए। अभी वैट के बाद जीएसटी ला रहे हो तो जीएसटी में कुछ ना कुछ ऐसा होगा जो कि वैट में नहीं होगा। वो क्या है उसको अभी हम देखेंगे, बट अभी के लिए समझ लीजिए कि वैट में ये जो पेट्रोलियम के ऊपर राज्य की सरकारें टैक्स लगाती हैं और जो अल्कोहल के ऊपर एक्साइज ड्यूटीज लगाती हैं, शराब वगैरह इंटॉक्सिकेंट्स के ऊपर, वो जीएसटी में इंक्लूडेड नहीं है। इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। तो वैट का लॉजिक आपको समझ में आ गया कि भाई हर स्टेज ऑफ वैल्यू एडिशन पे एक्स्ट्रा टैक्स लगा दिया जाएगा। और सेंट्रल एक्साइज में जो सरकार ने वैट लगाया था उसको CENVAT बोला गया, और सेल्स टैक्स की बजाय वैट आ गया राज्यों में। राज्यों में अल्कोहल पे जो एक्साइज ड्यूटी थी वो एक्साइज ड्यूटी लगती गई, अल्कोहल वाली एक्साइज ड्यूटी को राज्य की सरकारों ने वैट में इंक्लूड नहीं किया था। अब आ जाते हैं Goods and Services Tax पे। जीएसटी को बोला गया भाई सिंगल वैट ऑफ इंडिया। जैसे फॉर एग्जांपल आप देखो तो जो सेंट्रल एक्साइज ड्यूटीज थी जिसको आप बोलते हो CENVAT, वो भाई केंद्र की सरकार आपका कलेक्ट करती थी, और जो सेल्स टैक्स था जो कि पहले राज्य की सरकारें कलेक्ट करती थी जिसको बाद में बोला गया वैट, वो स्टेट कलेक्ट करता था। तो एक वैट वाला कंसेप्ट आपका सेंट्रल एक्साइज ड्यूटीज में चल रहा था जिसको आपने CENVAT फैलाने लगे 1996 से सरकार, और एक राज्य की सरकारें अपना अलग वैट कलेक्ट कर रही थी। तो ये बोला गया कि यार केंद्र की सरकार अपना अलग वैट उठा रही है अपनी चीजों में, राज्य की सरकारें अपना अलग वैट उठा रही है, तो क्यों ना एक वैट बना दो, एक ऐसा सिस्टम बनाओ जिससे एक वैट बन जाए। तो जितनी भी केंद्र की सरकार के टैक्स लगाने का हिसाब है, चूंकि बात यह है ना, मान लो कोई एक ऐसी बिजनेस एंटिटी है जो कि राज्य की सरकारों के साथ भी डील कर रही है, राज्य की सरकार को भी टैक्स दे रही है और केंद्र की सरकार को भी टैक्स दे रही है, तो वहां पे कैस्केडिंग इफेक्ट आ ही जाएगा, टैक्स ऑन टैक्स आ ही जाएगा। समझिए, नो डाउट ये जो सेल्स टैक्स था, ये जो वैट वाला हिसाब था राज्य की सरकार का, इसने टैक्स ऑन टैक्स को खत्म कर दिया, लेकिन उन प्रोड्यूसर्स के लिए, उन मैन्युफैक्चरर्स के लिए खत्म किया जो केवल राज्य की सरकार को टैक्स देते हैं। और ऐसा कोई प्रोड्यूसर है जो केंद्र की सरकार को सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी भी दे रहा है और at the same time point of time ये जो सेल्स टैक्स जो कि बाद में वैट भर गया था ये भी भर रहा है, तो वो थोड़ा डिसएडवांटेज पे आ जाएगा। तो एक इफेक्टिव इन्वेस्टर बेस बनाने के लिए, ओवरऑल हमारे मैन्युफैक्चरर्स और प्रोड्यूसर्स को मदद करने के लिए केंद्र की सरकार जो वैट लगाती थी और राज्य की सरकार जो वैट लगाती थी, इन दोनों को मिलाने की बात की गई, सिंगल वैट ऑफ इंडिया बनाने की बात की गई, और तब उदय हुआ आपका Goods and Services Tax का।
इसने बोला कि भाई एक पैन इंडिया बेसिस पे सिंगल मार्केट बन जाएगा अगर हम जीएसटी लागू करते हैं, बिजनेस इंडस्ट्री सबकी मदद करेगा और इस टैक्स के अंदर पोटेंशियल होगा हमारे जीडीपी को दो परसेंटेज पॉइंट से बढ़ाने का। हालांकि अभी के लिए तो जीएसटी के लिए जितने भी आपके पॉइंट्स निकल के आ रहे हैं सब अगेंस्ट निकल के आ रहे हैं, बट कंसेप्ट नो डाउट बहुत अच्छा है। ओके, तो वैट के मेथड से ही आपका कैलकुलेट किया जाता है और कलेक्ट किया जाता है जीएसटी। बस यहाँ पे केंद्र की सरकार के वैट और राज्य की सरकार के वैट दोनों आ जाते हैं और पैन इंडिया लेवल पे यूनिफॉर्मिटी आ जाती है, एक single rate of indirect tax आ जाता है। हालांकि अब किसी पे किसी चीज पे पांच परसेंट पड़ता है, किसी चीज पे बारह प्रतिशत पड़ता है, किसी पे अट्ठारह, किसी पे अट्ठाईस, बट आप कहीं पे भी अगर आप जीएसटी पे कर रहे हो तो उस जीएसटी का रिफंड, अगर आप उस रिफंड के लिए एलिजिबल हो, वो किसी भी और चीज में ले सकते हो। तो मान लो राज्य की सरकार की डीलिंग में आपके पास कुछ जीएसटी भरा आपने और उस जीएसटी का रिफंड लेना है आपको, तो आपके पास जीएसटी क्रेडिट्स पड़े हुए हैं, तो केंद्र की सरकार वाले टैक्स वाली डीलिंग वाले हेड में जब आप डील करोगे ना, तो वहां पे राज्य की सरकार वाले इनपुट क्रेडिट्स को आप केंद्र की सरकार के साथ इस्तेमाल कर सकते हो। पहले ऐसा नहीं हो सकता था। Got it? तो single rate of indirect taxes आया, मल्टीपल सेंट्रल और इनडायरेक्ट टैक्सेस ऑफ स्टेट्स को हटा दिया गया। केंद्र के चार टैक्सेस के अंदर आए हैं, एक तो CENVAT आया है, एक सर्विस टैक्स आया है। हम बोलोगे सर सर्विस टैक्स क्या होता है? तो आप रेस्टोरेंट वगैरह में पहले जाते थे जब खाना खाने के लिए, तो जो आपके बिल में टैक्स जोड़ के आता था ना, वो पहले सर्विस टैक्स होता था। आज की डेट में आप देखोगे तो जीएसटी हो गया। पहले जब आप कोचिंग वगैरह आपकी फीस भरते थे, उसमें जो टैक्स आता था ना, वो सर्विस टैक्स होता था। आज की डेट में कोचिंग का आप फीस भरोगे, ओवरऑल रेस्टोरेंट में खाना खाओगे तो जीएसटी आएगा, लेकिन अब सर्विस टैक्स आता है। तो CENVAT हो गया, सर्विस टैक्स हो गया, stamp duty, central sales tax, ये चार प्रकार के टैक्स आपके सेंटर के, ये आ गए किसके अंदर, जीएसटी के अंदर। और नौ टैक्स स्टेट के आए जीएसटी के अंदर। स्टेट की excise duty, sales tax, VAT, entry tax, lease tax, works contract tax, luxury tax, turnover tax, octroi, cess, ये सब आपके राज्य की सरकार के अंदर जो पहले आता था, अब वो केंद्र की सरकार के अंदर आ गया। समझ गए भाई? तो ये चीज हुई है यहाँ पे। इस जीएसटी को इंप्लीमेंट करने की बात बहुत पहले से चल रही थी। केलकर कमेटी की जब रिपोर्ट आई तो उस केलकर कमेटी की रिपोर्ट के बाद सरकार ने डिसाइड किया कि भैया 2006 में ही ये नया टैक्स जीएसटी वाला हम लागू कर देंगे फाइनेंशियल ईयर 2010-11 से। लेकिन राज्य की सरकारें तैयार ही नहीं होंगी। केंद्र की सरकार से क्या होता है भाई, जीएसटी एक प्रॉपर टैक्स अमेंड कर रहा है। राज्य की सरकारों के पास जो टैक्सेस हैं वो इस जीएसटी के ब्रैकेट के अंदर आएंगे, तो राज्य की सरकारों की परमिशन चाहिए और overall constitutional amendment bill pass कराना पड़ेगा। फाइनली आप देखोगे कि सालों तक डिस्कशंस चलेंगे और कॉन्स्टिट्यूशन 101st अमेंडमेंट बिल 2016 आएगा आपका पार्लियामेंट में, अगस्त 2016 में क्लियर होगा। लेट सितंबर 2016 तक goods and services tax council बनाई जाएगी और इस काउंसिल को इंटरेस्ट किया जाएगा with the power to make recommendation to the union and states on various issues. तो अब राज्य की सरकारें, केंद्र की सरकारें किस हिसाब से फ्लोर रेट्स तय करेंगी, एग्जेम्पशन तय करेंगी जीएसटी से रिलेटेड, ये सब चीजें यहाँ पे बात होंगी। जो नया फेडरल इनडायरेक्ट जीएसटी बनाया गया है इसको 1 जुलाई 2017 से इंप्लीमेंट किया गया है।
तो उसके बाद इसमें ब्रैकेट्स कितने कितने के हैं, तो 5 लाख के, 12 लाख के, 18 लाख के, 28 लाख के ब्रैकेट्स हैं। अब यहाँ पे Ramesh Singh ने कलेक्शंस के लेके बहुत सा डाटा दे रखा है। अब जीएसटी कलेक्शंस का डाटा तो मैं आपके साथ डेली बेसिस पे डिस्कस करता हूं, तो यहाँ से तो यहाँ पे मैं आपसे अलग से तो जीएसटी कलेक्शन का डाटा डिस्कस करूंगा नहीं ओवरऑल, ठीक है। हाँ, लेकिन कुछ प्रॉपर्टीज जरूर डिस्कस कर लेते हैं कि ओवरऑल आप देखो तो इसके अंदर आता क्या क्या है, तो हमने देख लिया कि ये जो केंद्र के आपके जो टैक्सेस थे, 4 टैक्सेस देखे हमने। वैसे तो देखा जाए कुछ और केंद्र की ड्यूटीज यहाँ पे आई हैं, जैसे सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी के अंदर अगर आप देखोगे तो duties of excise, medicine and toilet preparations, additional duties of excise, additional duties of excise, textile and products, goods of special importance, फिर एक एडिशनल ड्यूटीज ऑफ कस्टम है जिसको आप काउंटर वेलिंग ड्यूटी बोलते हो, ये भी यहाँ पे आई है। Special additional duty of customs भी आई है, सर्विस टैक्स भी आया। तो मैंने आपको central excise, service tax, central sales tax इसके बारे में यहाँ पे बताया। कहाँ गया ओवर, हाँ, CENVAT, service tax, stamp duty और सेंट्रल सेल्स टैक्स। इसके साथ साथ कुछ और चीजें हैं, ठीक है, जैसे कि आपका एडिशनल ड्यूटी ऑफ कस्टम्स हो गया, special additional duty of customs हो गया, ओके, और supply of goods and services में जो सेंट्रल सरचार्जेस और सेसेस लगते हैं ये भी आपके जीएसटी के अंदर आ गए। जो राज्य की सरकार के नौ है ये तो मैंने आपको बता ही दिया। Alcoholic liquor for human consumption ये अभी जीएसटी के एम्बिट नहीं आया है। 5 पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स जीएसटी के एम्बिट में नहीं आए, पेट्रोलियम क्रूड जीएसटी के एम्बिट में नहीं है, मोटर स्पिरिट पेट्रोल जीएसटी के एम्बिट में नहीं है, हाई स्पीड डीजल नहीं है, नेचुरल गैस नहीं है, एविएशन टर्बाइन फ्यूल नहीं है। तो 8 मेजर सेंट्रल टैक्सेस, अगर आपको ये 8 ना याद रहे तो आप बस इतना याद रखो, central sales tax, excise duty, service tax और कस्टम्स ड्यूटी। कस्टम्स में special additional duty of customs और काउंटर वेलिंग ड्यूटी, इनकी जगह जीएसटी आ गया। आज की डेट में भी जब आप कस्टम ड्यूटी देखोगे ना तो जो मेन कस्टम ड्यूटी होती है, जो इंपोर्ट ड्यूटी होती है वो लगती है, लेकिन जो एक्स्ट्रा सैड लगती थी, स्पेशल एडिशनल ड्यूटी लगती थी, काउंटर वेलिंग ड्यूटी लगती थी, इन ड्यूटी की जगह जीएसटी आ गया। बस इतना फर्क हुआ है। और 9 स्टेट टैक्सेस तो मैंने आपको यहाँ पे बता ही दिए, ठीक है भाई। तो ये सब चीजें यहाँ पे कुछ आपको मैंने बताई, जो कलेक्शन से रिलेटेड डाटा है उसको अलग से डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। ओवरऑल जीएसटी से रिलेटेड एक दो चीजें मैं आपको और बताना चाहता हूँ। ओवरऑल जीएसटी के इस पूरे के पूरे मैकेनिज्म को अट्रैक्टिव बनाने के लिए सरकार यहाँ पे बहुत सारी चीजें लेके आई है वॉलंटरी कॉम्प्लायंस के लिए। जैसे पहली बात तो यहाँ पे ई वे बिल, ई वे बिल क्या है? तो अगर आपको एक मिनिमम अमाउंट का सामान एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करना है तो उसके लिए आपको एक ई वे बिल जनरेट करना पड़ता है, ठीक है ना भाई। इस ई वे बिल में सामान कहां से शुरू हो रहा है, सामान कहां पे जा रहा है, ओवरऑल इस चीज की पूरी की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी इस ई वे बिल में जनरेट की जाती है। पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे इस ई वे बिल में रजिस्टर की जाती है। और सबसे खास बात यहाँ पे यह है कि इस ई वे बिल में pin code to pin code distance mapping होती है। मतलब इस ई वे बिल में लिखा होता है कि किस पिन कोड से वो सामान निकल रहा है और किस पिन कोड पे वो सामान जा रहा है। तो जब भी ओवरऑल मान लो किसी टोल प्लाजा से या किसी जीएसटी के चेक पॉइंट से सामान पास होगा तो वहां पे ई वे बिल मांग लिया जाएगा, तो वो आपको ऑनलाइन ई वे बिल दिखा देगा। उस ई वे बिल में लिखा होगा कि वो किस पिन कोड पे सामान जा रहा है और किस पिन कोड पे आ रहा है। तो अगर किसी गलत रूट पे सामान पकड़ा गया तो समझ लिया जाएगा कि कुछ ना कुछ लफड़ा हो रहा है, ठीक है। फिर टैक्स पेयर ने जीएसटी रिटर्न फाइल किया है या नहीं किया है, इसकी इंफॉर्मेशन पब्लिक डोमेन में जीएसटी पोर्टल पे अवेलेबल होगी। तो जो भी ट्रेडर्स वगैरह हैं, मैन्युफैक्चरर्स हैं, बायर्स हैं, उनको ये आसानी होगी उन पर्टिकुलर ट्रेडर्स से सामान खरीदने के लिए जो समय समय पे जीएसटी के साथ कंप्लाई करते हैं। क्योंकि जीएसटी के साथ किसी पर्टिकुलर ट्रेडर ने कंप्लाई किया है या नहीं किया है, वो ऑनलाइन जाके जीएसटी पोर्टल पे आप चेक कर सकते हो। तो जो लोग कॉम्प्लाइंट टैक्स पेयर नहीं है, समय पे जीएसटी फाइल नहीं कर रहे हैं, उनकी टैक्स क्रेडिबिलिटी अच्छी नहीं है, तो ओवरऑल उनके साथ आप ट्रेड मत करो। और उनके साथ लोग वैसे भी ट्रेड नहीं करेंगे, क्योंकि समझिए किसी पर्टिकुलर पार्टी ए ने और बी ने, इन दोनों के बीच में जीएसटी की गुड्स की ट्रेडिंग हुई। ए ने बी को बेचा, ए ने अपने वहां पे जीएसटी भरा, बी ने अपने वहां पे जीएसटी भरा। कभी-कभी ओवरऑल अगर बी सामान एक्सपोर्ट कर रहा है तो बी को अपने जीएसटी का रिफंड लेने के लिए एक एक इनपुट टैक्स क्रेडिट्स और जीएसटी फाइलिंग्स के रिकॉर्ड दिखाने पड़ेंगे। और अगर ए यहां पे प्रॉपर समय पे जीएसटी फाइल नहीं कर रहा है तो बी अपना इनपुट टैक्स रिफंड नहीं क्लेम कर पाएगा। अब आप बोलोगे सर ये क्या है इनपुट टैक्स रिफंड? देखिए कभी-कभी ऐसा होता है कि जब ट्रेडर्स और मैन्युफैक्चरर्स जीएसटी भरते हैं तो कुछ नियम कानूनों के चलते उनका जीएसटी वापस कर दिया जाता है, रिफंड कर दिया जाता है। मैं जब भी आपको करंट अफेयर्स पढ़ाता हूं, जब भी मंथली डाटा निकलता है जीएसटी का, उसमें ग्रॉस कलेक्शन जीएसटी के बताए जाते हैं। वो ग्रॉस क्यों होते हैं? वो ग्रॉस इसलिए होते हैं क्योंकि उसमें से कुछ अमाउंट अभी भी सरकार को वापस करना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो आप हो, आपने 5000 शर्टें बनाई, इन 5000 शर्टों को बनाने का आपने जीएसटी भर दिया सरकार के पास, और उसके बाद 5000 शर्टों को आपने देश के बाहर एक्सपोर्ट कर दिया। तो जो सामान देश के बाहर एक्सपोर्ट हो रहा है उसके ऊपर जीएसटी नहीं लगता है। तो ये जो 5000 शर्टें आपने बना के जीएसटी भरा था ना, उस जीएसटी का रिफंड आप क्लेम कर सकते हो सरकार से। समझ गए? तो ओवरऑल कुछ पर्टिकुलर हेड्स में जीएसटी नहीं भरना होता, जीएसटी का रिटर्न मिल जाता है या फिर इनपुट टैक्स क्रेडिट मिल जाते हैं। उन इनपुट टैक्स क्रेडिट को क्लेम करने के लिए या फिर टैक्स एंड टैक्स जो आपने एक्स्ट्रा भरा है उसको क्लेम करने के लिए जितने भी आपकी जीएसटी के लाइन में ट्रेडर्स हैं, मैन्युफैक्चरर्स हैं, उनकी जीएसटी कंप्लायंस जरूरी है। अगर पूरी की पूरी सप्लाई चेन में कोई भी ऐसा एक प्लेयर निकल आता है जो जीएसटी प्रॉपर तरीके से फाइल नहीं कर रहा है, तो वो दूसरों के इनको इनपुट टैक्स क्रेडिट में भी रोड़ा डाल सकता है। इसीलिए जीएसटी पोर्टल पे जितने भी प्लेयर्स हैं सबकी जीएसटी इंफॉर्मेशन दी होती है कि इसने भरा कि नहीं भरा। अगर नहीं भरा है तो भाई सही समय पे भर दो। इसलिए रिटर्न्स को यहाँ पे पब्लिक किया जाता है। फिर समय समय पे टैक्स पेयर्स को एसएमएस के थ्रू, ईमेल के थ्रू बताया जाता है कि आपने जीएसटी नहीं भरा है, अपना जीएसटी भर लीजिए। फ्री सॉफ्टवेयर सर्विसेज हैं, जीएसटी भरते जब जीएसटी पोर्टल पे जाओगे तो काफी ट्रिकी सी चीजें आपको दिखेंगी, तो वहां पे आप कंफ्यूज ना हो जाओ, इसलिए प्रॉपर सॉफ्टवेयर में इंफॉर्मेशन दी होती है, क्वेश्चनेयर दिया होता है। ओके, किसी एक पर्टिकुलर एक्सपोर्टर की, मैन्युफैक्चरर की कॉम्प्लायंस रेटिंग दी हुई होती है। तो ये सब बातें जीएसटी के रिस्पेक्ट में यहाँ पे बताई गई। मतलब ओवरऑल आप कह सकते हो कि जीएसटी Is a much advanced method than VAT. केंद्र के सरकार के टैक्सेस को और राज्य के सरकार के टैक्सेस को जीएसटी एक प्लेटफॉर्म पे जोड़ देता है। अब पूरी कोशिश की जा रही है कि पेट्रोलियम के ऊपर और ओवरऑल शराब के ऊपर जो टैक्स लगाया जाता है वो भी जीएसटी के अंदर लाया जाए, बट स्टेट्स तैयार नहीं हो रही हैं क्योंकि स्टेट्स के पास कुछ ही तरीके बचे हैं टैक्स कलेक्ट करने के और वो स्टेट्स देना नहीं चाहती। तो ये था पूरा का पूरा एनालिसिस दोस्तों, आई होप आपको समझ में आया हो। अगली वीडियो में कमोडिटीज ट्रांजैक्शन टैक्स के बारे में बताऊंगा, फिर मैं आपको सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन टैक्स के बारे में बताऊंगा, फिर कैपिटल गेन्स टैक्स, फिर मिनिमम अल्टरनेट टैक्स, ये सब टैक्सेस, फिर डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स, और उसके बाद ऑलमोस्ट ये जो चैप्टर है आपका ये खत्म हो जाएगा। Thank you for watching friends. ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा। आप अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए और हाँ, हो सके तो ज्वाइन बटन जरूर दबाओ दोस्तों, आपके ज्वाइन बटन दबाने से काफी मदद मिलती है। So please click the join button. Have a great day, good bye.